Hello friends, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल study IAS N PCS पे। और आज हम बात करने वाले हैं आपके लिए एक, जैसे PhD में जो भी एनरोल होना चाहते हैं या PhD के लिए जो भी एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उन सभी फ्रेंड्स के लिए यहाँ पे एक कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में निकल के आया है कि आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी को हमने शेयर करने के लिए वीडियो बनाया है। वीडियो छोटी होगी लेकिन एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आपकी सारी जो भी काम की इन्फॉर्मेशन होगी वो आपको इस चैनल के थ्रू ज़रूर मिल जाएगी, ठीक है। और सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, ठीक है। शेयर ज़रूर करिएगा। कुछ फ्रेंड्स को क्या होता है कि काफ़ी सारी नोटिफिकेशन पता ही नहीं पड़ पाती है, ठीक है। तो आपके लिए हम ये सारा काम आसान कर देंगे। शेयर करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको क्या होगा कि जितनी भी मेरी वीडियोस बनती हैं वो सभी आपके काम की आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो देख लेते हैं, PhD admission से रिलेटेड है और PhD के एडमिशन की डेट और यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आया उसे मैं शेयर कर रही हूँ। बाकी आप इसे जाकर के गूगल पे खोल लीजिएगा। देखिए, आप गूगल पे जाके टाइप करिएगा फ्रेंड्स kuk.in, ठीक है। तो जैसे ही आप इसे टाइप करेंगे तो नोटिफिकेशन खुल जाएगा, कुछ इस तरीके का ही होगा, ठीक है। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी, ओके। और ये State University है my dear friends, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप जब इसे स्क्रॉल करेंगे ना तो वन सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ से इसे स्क्रॉल करके और ये देखिए मैं आप दिखा देती हूँ, PhD admission ये है। आप यहाँ पे इसे क्लिक करेंगे तो देखिए ये डाउनलोड हो जाएगा। और यहाँ पे ये देखिए, हाँ ये है आपका PhD admission, ठीक है। अब इसमें जो जो आपको इंक्वायरी इसमें करनी हो, जैसे सबसे पहले मैं आपको नोटिफिकेशन, ये देखिए नोटिफिकेशन सबसे पहले है, इस पर क्लिक करके आप भी नोटिफिकेशन एक बार पढ़ लेना अपने हैंड से। ये डाउनलोड हो गया, ठीक है। मैं दिखा देती हूँ, ये ओपन हो रहा है, ठीक है। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी, ठीक है। ये State University मैंने पहले ही बताया था। ग्रेड देख सकते हैं इसकी आप, okay. Application form for admission PhD courses, ठीक है। एंट्रेंस टेस्ट इसके अंदर है आपका, और ये हो जाएगा आपका फर्स्ट फरवरी से, ये देखिए first February to seven February, okay. ये देखिए मैं जूम कर देती हूँ इसको, ये डेट है आपकी, इस डेट तक आपको फॉर्म फिल कर लेना है, ठीक है। बाकी आपको जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए वो सारी इसमें प्रोवाइड हो जाएगी। आप जैसे ही वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको इसकी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, ओके। देखिए फ़ी स्ट्रक्चर भी है इसके अंदर, ये रहा फ़ी स्ट्रक्चर, इंस्ट्रक्शंस पढ़ सकते हैं, एडवर्टीजमेंट पूरा देख सकते हैं, और वैकेंट सीट्स फॉर एंट्रेंस कौन कौन सी है वो देख सकते हैं, ओके। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर आई हैं, आप इसे पढ़ लीजिएगा। फ़ी स्ट्रक्चर खोलते हैं तो ऐसे ही वो भी पेज खुल जाएगा आपका डाउनलोड होके। ये एनरोलमेंट फ़ीस है इसके अंदर जो कि आपकी 2500 है, ओके। ये देखिए, ओके। तो ये आपकी फ़ी है। इसके बाद में आपका पर एनम जो चार्ज है इसका वो 1000 दिया हुआ है, बाकी माइग्रेशन फीस, ओके, और PhD कोर्स वर्क फ़ी यहाँ पे दिया है। एनुअल फ़ी पर एनम जो रहेगी वो रहेगी फाइव थाउजेंड आपकी, ओके। एंड इसके बाद में annual fee per annum except pharmaceutical, ठीक है, उनकी फिफ्टीन थाउजेंड होगी for, for research program subjects involving laboratory chemicals and computer equipment. Okay, annual fee per annum for pharmaceutical sciences के लिए हो जाएगी आपकी एटी थाउजेंड, ठीक है। Late fee per month hundred charge होगी और सिक्स मंथ बियॉन्ड होगी आपकी two hundred rupees. Okay, evaluation fees जो रहेगी आपकी वो ट्वेल्व थाउजेंड रहेगी, ठीक है। तो इतना मैंने आपको ओपन करके बता दिया। आई होप गाइज इन्फॉर्मेशन आपको अगर आपके काम की लगी है कि आपके फ्रेंड सर्कल में भी इसे शेयर कर देना अगर कोई चाहता होगा तो। टाइम बहुत कम ही है फॉर्म फिल करने के लिए, ठीक है। काफ़ी सारे लोगों का, अ, मतलब रिक्वेस्ट रहता है कि टाइमली नोटिफिकेशन नहीं मिल पाते हैं, तो आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। जो भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन चाहिए हो आप बाकी कमेंट में पूछ सकते हैं। ओके, तो आज के लिए इतना ही, बस यही वीडियो बनानी थी, आप लोगों को मैंने दिखा दिया। आप यहाँ से क्लिक कर लीजिएगा और आपको एक बार फिर से याद दिला देती हूँ, के यू के डॉट इन आप गूगल पे डालेंगे तो आपको ये पेज ओपन मिल जाएगा। Okay guys, I hope all you are doing well. All the best for your upcoming examination and for preparation. Next video तक बने रहिएगा, पूरी वीडियोस जरूर देखा करिए, सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा।